नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। दिन भर की तमाम बड़ी खबरों पर चर्चा करेंगे, साथ ही साथ आज क्या कुछ परिवर्तन हुआ देश में उसके बारे में भी जानेंगे। जानेंगे कि आज किस तरीके से रांची में क्या कुछ अपडेट है। लेकिन इन सारी जानकारियों से पहले बात करेंगे अपने सहयोगियों से। हमारे साथ हमारी सहयोगी शर्मिला है, इसके साथ साथ हमारी सहयोगी निभा है जो कि राजधानी पटना से खबरों को लेकर के अपडेट है। इसके साथ साथ शिवानी है जो कि देश दुनिया में क्या कुछ अपडेट हुआ और प्रधानमंत्री ने अब तक क्या कुछ किया उसके बारे में जानकारी इनके पास है। एक एक करके हम सबसे मिलेंगे, लेकिन आज पूरा देश नेताजी का जन्मदिवस मना रहा है, 125वीं जयंती है और इस 125वीं जयंती को लेकर के क्या कुछ अपडेट रहा, प्रधानमंत्री मोदी की यात्राएं थी, बताएंगे हमारे साथ शिवानी। शिवानी, आज प्रधानमंत्री मोदी की यात्रा थी, हम बंगाल चलते हैं, सीधे वहीं से शुरुआत करेंगे।
बिल्कुल निर्भय, देखिए सबसे पहले तो 125वीं जयंती है। आज सबको ही जानता है कि सुभाष चंद्र बोस की जो जयंती है इसको लेकर के प्रधानमंत्री आज पूरे दिन उनका जो कार्यक्रम रहा वो काफ़ी बिजी शेड्यूल है, वो कार्यक्रम अभी भी जारी है। सबसे पहले वो असम गए, वहाँ के लोगों को, जनता को उन्होंने संबोधन, संबोधित किया। उसके बाद असम के बाद अगर हम बात करें तो सीधे मैं आपको बंगाल की बात, क्योंकि बंगाल में वो जैसे पहुंचते हैं वहाँ पहुंचने के बाद चुनाव को लेकर के जो वहाँ के माहौल है वहाँ का वो काफ़ी ज़्यादा गर्म हो चुका है, क्योंकि बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पहुंचने से ठीक पहले निर्भय एक यात्रा निकाली। वो लगभग 9 किलोमीटर तक उन्होंने वो पदयात्रा निकाली है, जिसके बाद उन्होंने जनता को संबोधित किया। जनता को संबोधित करने के बाद उन्होंने ये कहा कि देश में सिर्फ एक ही राजधानी क्यों होनी चाहिए। सबसे बड़ा सवाल यहाँ पे यह है कि उन्होंने सीधे ये कहा है कि देश में 4 राजधानियाँ होनी चाहिए, जिसमें से कलकत्ता को भी एक राजधानी बनानी चाहिए। हम लोग क्यों सिर्फ एक राजधानी के ही सहारे रहें। और जब ये जयंती आती है तभी प्रधानमंत्री या फिर बीजेपी को आखिर क्यों सुभाष चंद्र बोस की याद आती है। जिसके बाद
मतलब शिवानी, कहीं ना कहीं इसको ऐसे देखा जा सकता है कि बंगाल चुनाव को जोड़ करके प्रधानमंत्री मोदी हालांकि कह सकते हैं आज उनकी ये राजनीतिक यात्रा ही कह सकते हैं या तैयारी कह सकते हैं।
बिल्कुल, देखिए निर्भय, या ये हम तो नहीं कह रहे, लेकिन ऐसा ममता बनर्जी ने जरूर कहा है। उन्होंने कहा है कि चुनाव आते समय ही इन्हें आखिर इनकी याद क्यों आती है। इससे पहले आ, उन्हें सुभाष चंद्र बोस या फिर उनके किसी कार्य की या फिर उनकी जयंती की आ, पहले याद क्यों नहीं, आज ही क्यों। जिसके बाद देखिए राजनीति है, राजनीति में पलटवार जो है वो होते रहता है। जिसके बाद बीजेपी की तरफ से उनके इस बयान का पलटवार करते हुए ये कहा गया है कि अगर आप वहाँ पे 10 साल से हैं, आपको ही इतनी चिंता है, तो आपने क्यों नहीं अभी तक सुभाष चंद्र बोस के लिए कोई भी ऐसा कार्य किया, क्यों नहीं आपने वहां पे उनके लिए कोई ऐसी मूर्ति या फिर क्यों नहीं, मतलब जिस तरीके से आप ये कह रहे हैं कि बीजेपी ने कुछ नहीं किया, प्रधानमंत्री ने कुछ नहीं किया।
चलिए हम राजनीति, शिवानी हम आपको रोकेंगे, राजनीति के बारे में भी और जानेंगे। बंगाल से और भी आज, आज बड़ी खबरें, क्योंकि आज सुर्खियां खास करके बंगाल ही रही है, बंगाल के बारे में भी जानेंगे। और एक और बड़ी खबर होगी बंगाल से जो हम आपको बताएंगे कि आखिर में कुछ ऐसा क्या था कि 100 साल बीतने के बाद बंगाल में कुछ खास दिखा, उसके बारे में बात करेंगे। शिवानी हम आपसे जुड़ेंगे आगे, लेकिन हम सीधे चलते हैं क्योंकि नेताजी का जन्मदिवस सिर्फ बंगाल में ही नहीं दिखा बल्कि पूरा देश 125वां जयंती मना रहा है और इस जयंती के मौके पर देश जो है वो पराक्रम दिवस के रूप में मना रहा है। प्रधानमंत्री मोदी ने भी पराक्रम दिवस को लेकर के, हालांकि बंगाल में दो नज़ारे दिखे, उसके बारे में बात करेंगे कि आखिर में बंगाल में पराक्रम दिवस के जवाब में बंगाल सरकार ने क्या कुछ किया, ममता बनर्जी ने क्या किया, उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन चलते हैं हम राजधानी पटना, हम सीधे जुड़ेंगे अपने सहयोगी निभा से और वहां जानेंगे कि निभा आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जयंती जो था वो पटना में भी दिखा, क्या था वो नजारा?
जी, मैं बता दूं कि आज पुष्पम प्रिया चौधरी आज गांधी मैदान के सुभाष पार्क में आई थी सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती पर और उन्हें माल्यार्पण किया। इसके साथ ही मैं बता दूं कि पीएसएफ को उन्होंने लॉन्च किया।
अच्छा, पीएसएफ का फुल फॉर्म एक बार जरा सा बताइए।
पीएसएफ जी, प्लूरल्स स्टूडेंट फेडरेशन। इसको लॉन्च करने का उनका मकसद ये है कि जो स्टूडेंट्स हैं वो नई नीति बनाएं।
मतलब एक तरीके से कह सकते हैं कि जैसे कि पुष्पम जो हैं वो अब स्टूडेंट को अपने साथ जोड़ना चाहती हैं और राजनीति में नई शुरुआत करना चाहती हैं।
जी, राजनीति में नई शुरुआत करना चाहती
क्या उन्होंने ऐसा कुछ बताया कि क्यों उन्होंने ऐसा शुरू किया? क्या उनको पहले से जो तैयारी थी उस पर उन्हें पूरा भरोसा नहीं था या क्या कुछ था?
जी, उन उनका तो पहला सबसे बड़ा मोटो ये है कि वो नई नीतियाँ बनाएं। जो स्टूडेंट्स हैं वो नई नीतियाँ बनाएं, पुरानी नीति को ख़त्म करें। और इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि वो मतलब जो स्टूडेंट्स का फेडरेशन हो रहा है नया जो ये लॉन्च कर रही हैं, उसमें जो स्टूडेंट्स हैं पूरे साल आपको एक्टिव दिखेंगे, हर समय एक्टिव दिखेंगे, सिर्फ इलेक्शन टाइम नहीं, क्योंकि और जगह देखें तो स्टूडेंट्स सिर्फ इलेक्शन टाइम एक्टिव दिखते हैं, हर समय नहीं। इसके
चलिए, उनके आपने आपने मैं मैं आपको रोकूंगा। आपने पुष्पम प्रिया से बात किया, आपने उनका इंटरव्यू भी लिया है। अगर पुष्पम प्रिया चौधरी का इंटरव्यू आप इनके साथ देखना चाहते हैं तो आप dtvbharat का जो यूट्यूब है उस पर आप जाकर के देख सकते हैं। पूरी बात में फिर आपसे बात करेंगे, लेकिन अब सीधे चलते हैं शर्मिला के पास, क्योंकि राजनीति की सरगर्मियां हैं और हर जगह राजनीति हो रही है। पुष्पम प्रिया की आगे रणनीति क्या होगी, फिर से एक बार उनसे बात करेंगे, लेकिन शर्मिला के पास जाते हैं। शर्मिला, एक बड़ी खबर आ रही है, हम झारखंड चलते हैं और झारखंड से क्या कुछ वो खबर आपके पास?
बिल्कुल बड़ी खबर बिहार के लिए भी है, क्योंकि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और सबसे बड़ी पार्टी जो बिहार की है आरजेडी, उसके सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की जो हालत है वो दिन ब दिन चिंता चिंता के विषय बनती जा रही है, चिंताजनक हो चुकी है। बताया ये भी जा रहा है कि लालू प्रसाद यादव को अब एम्स में, दिल्ली एम्स में शिफ्ट करने की बात कही जा रही है, क्योंकि उनकी हालत निर्भय बहुत ख़राब हो चुकी है। लिवर में पानी फैल चुका है, जिसकी वजह से उन्हें निमोनिया भी हो चुका है और निमोनिया की वजह से उनके चेहरे पे सूजन आ चुकी है। अगर हम उनके परिवार की बात करें निर्भय, तो परिवार अभी रांची में ही है। लालू प्रसाद की बेटी मीसा भारती, दोनों बेटे तेज प्रताप यादव, तेजस्वी यादव सहित मां राबड़ी देवी सभी अभी लालू प्रसाद के पास हैं, रांची हैं और उनके हाल जो स्वास्थ्य है उसका हालत जान रहे हैं, डॉक्टर से भी बातचीत लगातार कर रहे हैं। तेजस्वी यादव ने भी पत्रकारों से बातचीत की थी और उन्होंने कहा था कि लालू जी की जो तबीयत है वो काफ़ी चिंताजनक बनी हुई है और उन्हें जल्द से जल्द एम्स शिफ्ट कर देना चाहिए।
चलिए, खबर ये भी आ रही है शर्मिला कि एम्स को लेकर के डॉक्टर्स की भी कुछ कमेटी बनी है और वो लोग उस पर बातचीत कर रहे हैं।
बिल्कुल, डॉक्टरों की बैठक हुई थी, रिम्स की जो कमेटी है उसकी बैठक हुई थी। और उसके पहले आपको बता दें, क्योंकि लालू प्रसाद यादव चारा घोटाला मामले में सज़ा याफ्ता हैं और वो पेइंग वार्ड में उनका इलाज, वो इलाजरत भी हैं, तो इसकी वजह से जेल प्रशासन ने भी पहले
नहीं, हमने जहां तक देखा कि आज उनको शिफ्ट किया गया, जब उनकी तबीयत बिगड़ी, 21 को उनकी तबीयत बिगड़ी है और आज 23 तारीख है और उनको उसके बाद शिफ्ट किया गया है आज।
अभी आ, मैं आपको बता दूं निर्भय कि वो पहले से पेइंग वार्ड में इलाजरत हैं। लालू प्रसाद यादव रिम्स में भर्ती थे क्योंकि उनकी आ, उनका जो स्वास्थ्य है वो पहले से ख़राब है। और आपको ये भी बता दें कि जेल प्रशासन ने लोअर कोर्ट से पहले इसकी अनुमति मांगी कि क्या वो लालू प्रसाद यादव को दिल्ली एम्स भेज सकते हैं। उसके बाद जब इस पे सहमति बनी, उसके बाद रिम्स की जो कमेटी है उसने भी बैठक की और उसने फिर एम्स में उनके स्वास्थ्य को लेकर जो जांच को लेकर एम्स भेजने की बात कही जा रही है उसको लेकर भी सहमति बनी है।
चलिए, इसमें खबर आ रही है कि लालू प्रसाद यादव को आज शाम 6 बजे दिल्ली एम्स में भर्ती किया जाएगा और इसकी जानकारी खुद लालू प्रसाद यादव के जो बेटे हैं तेजस्वी यादव, तेज प्रताप यादव, उनकी पत्नी और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी ने इसकी जानकारी दी और कहा यह जा रहा है कि आज शाम यानी कि बस कुछ देर के बाद वो दिल्ली पहुंच जाएंगे और उनको विशेष एम्बुलेंस के द्वारा दिल्ली भेजा जाएगा। ये दिल्ली भेजा जाएगा, ये अच्छी खबर है क्योंकि बिहार के लोग जो उनके चाहने वाले हैं उनमें काफ़ी खुशी की लहर होगी।
बिल्कुल, जैसा कि मैंने आपको बताया, आरजेडी बिहार की एक बड़ी पार्टी है और लालू यादव पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं बिहार के। पंद्रह साल से ज़्यादा भी उन्होंने कह सकते हैं कि करीब पंद्रह साल तक उन्होंने बिहार में राज किया है। तो ऐसे में जितने भी आरजेडी कार्यकर्ता है और बिहार के भी कई जो जनता है वो लालू यादव के जल्द स्वस्थ होने की कामना कर रही है, सभी कर रहे हैं। और ऐसे में लालू यादव का दिल्ली एम्स जाना बिल्कुल सही फैसला है क्योंकि उनकी तबीयत काफ़ी ख़राब है। जैसा कि उनके बेटे ने भी बताया कि उनकी हालत चिंताजनक बनी हुई है। पहले से उन्हें काफ़ी कुछ बीमारियां थी, एक नहीं बल्कि कई बीमारियों से ग्रसित है।
बिल्कुल, उन्हें 16 बीमारियां थी लालू यादव को, निमोनिया के अलावा 16 और पहले से बीमारी।
लालू अभी भी निमोनिया, अभी निमोनिया से कुछ ही दिन पहले वो ग्रसित हुए हैं। उसके बाद उनके लिवर में भी पानी भर गया है, शुगर की भी उन्हें पहले से बीमारी थी, उसके बाद उन्हें थोड़ा बुखार भी है, जिसके बाद लोगों को ऐसा लगा कि डॉक्टर्स को ऐसा लगा।
चलिए, मतलब कुछ कुल मिलाकर कहें कि तो लालू प्रसाद यादव की तबीयत बिगड़ती जा रही है और उनका चेहरा जो है वो अब थोड़ा सा सूज गया है, यानी कि फूल गया है। और इसको लेकर के आपको जानकारी दे दूं कि 8 डॉक्टरों की एक जो टीम बनी थी जो कि लालू प्रसाद यादव की स्वास्थ्य को लेकर के उस पर निरीक्षण कर रहे थे और उसके बाद ये फैसला उन्हें देना था कि उन्हें दिल्ली के एम्स में भर्ती किया जाए या नहीं। हालांकि अब फैसला यह आ चुका है कि डॉक्टरों की जो खास टीम है उन टीम ने लालू प्रसाद यादव को दिल्ली भेजने की हामी भर दी और उसके बाद अब उन्हें आज शाम 6 बजे दिल्ली पहुंचाया जाएगा। DTvbharat भी ये उम्मीद करता है और साथ ही साथ आप लोग भी कामना करें कि लालू प्रसाद यादव जल्द से जल्द स्वस्थ हो जाएं। लालू प्रसाद यादव बहुत बड़े नेता हैं बिहार के लिए और खासकर पूरे देश के लिए, वो सबके दिलों में बसते हैं। लेकिन फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं और बात एक बार फिर से बंगाल की हम करते हैं और सीधे चलते हैं शिवानी के पास। शिवानी, आज जिस तरीके से बंगाल का नज़ारा दिखा, प्रधानमंत्री मोदी वहां पहुंचते हैं। एक तरफ पूरा देश प्रधानमंत्री मोदी जिसको संबोधित करते हैं कि पराक्रम दिवस मनाएगा देश, तो दूसरी तरफ वहां पर देश नायक दिवस मनाया जाता है।
जी बिल्कुल। निर्भय, सबसे बड़ी बात तो अभी ये है कि पहली बार आ, पहली बार क्या हम ये कह सकते हैं कि बंगाल के चुनाव से पहले ये जो नज़ारा देखने को मिल रहा है, जब एक ही मंच पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी साथ में दिखाई दे रही हैं। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले ही एक वहाँ पर वाकया हुआ है, जिस दौरान आपको बता दें कि जब मंच पर, स्टेज पर जब ये दोनों पहुँचते हैं, जिसके बाद वहाँ पर नारेबाजी शुरू की जाती है। नारेबाजी शुरू होने के बाद ही ममता बनर्जी, बंगाल के मुख्यमंत्री, वो नाराज़ हो जाती हैं और वो वहाँ से ये कहकर अपना भाषण बंद कर देती हैं कि यहाँ पर बुलाकर ऐसे बेइज्जत नहीं करना चाहिए था। तो ये काफ़ी देख रहे हैं जो वहाँ पे जननायक जिनकी अभी जो जयंती मन रही है उसको लेकर के भी चुनाव की ही बात यहाँ पे चल रही है, चुनाव ही रणनीति यहाँ पे दिखाई दे रही है, क्योंकि ममता बनर्जी का सीधे यही कहना है कि इन्हें उनकी जयंती तो पता है, लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि आखिर ये मरे कब, या फिर उनसे जुड़ी अगर हम कोई भी बातें अगर इनकी जानने चाहें तो इन लोगों को, केंद्र सरकार को कुछ भी नहीं पता। तो उनका सीधे ये कहना है कि चुनाव है तो ही इन लोगों को ये याद आ रहे हैं, अदरवाइज इन्हें उनसे कोई भी लेना देना नहीं है। और इसके साथ ही उन्होंने ये सबसे बड़ी मांग कर दी है, मैं एक बार फिर आपको बताना चाहूँगी कि उन्होंने ये कहा है कि देश में सिर्फ एक ही राजधानी क्यों हो, ये चार राजधानी क्यों नहीं है, क्योंकि जब अंग्रेज आए थे तो उन्होंने वो बहुत समय तक कोलकाता में रहे थे, जिसके बाद जी
कोलकाता को पहली राजधानी को लेकर के उन्होंने कहा है आज कि कोलकाता पहली राजधानी थी, उसके बाद दिल्ली शिफ्ट कर दिया गया, तो कोलकाता को दूसरी राजधानी क्यों नहीं की जा रही है?
जी बिल्कुल, तो
हालांकि वो आर्थिक राजधानी के तौर पर तो देखा ही जाता है
है, लेकिन यहाँ पे उनका बस एक ही एजेंडा है। जहाँ तक उन्होंने ये कहा कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहाँ पहुँचते हैं, उनके आने से ठीक पहले वो 9 किलोमीटर की अपनी पदयात्रा निकाल देती हैं, तो वहीं दूसरी तरफ वो मंच से अपना भाषण ये बोलकर बंद कर देती हैं कि मंच पर बुलाकर ऐसे नारे लगाकर बेइज्जत करने का क्या फ़ायदा बनता है, क्या मतलब बनता है। देखिए, अगर विक्टोरिया मेमोरियल की आज हम बात करें तो 100 वर्ष हो चुके हैं उसे बने हुए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो कार्यक्रम है वो अच्छा
चलिए विक्टोरिया मेमोरियल के बारे में भी बात करेंगे शिवानी आपसे, विक्टोरिया मेमोरियल के बारे में भी बात करेंगे कि 100 साल उसके पूरे हो गए हैं और पूरी जानकारी शिवानी देंगी। लेकिन एक बार फिर से पुष्पम प्रिया चौधरी पर चलते हैं कि आखिर में जिस तरीके से वो राजनीति की एक नई शुरुआत कर रही हैं, एक नई इतिहास रचने की तैयारी कर रही हैं, क्योंकि बिहार की अगर बात करें तो बिहार में जितनी भी राजनीतिक पार्टियां हैं, चाहे वो जाप की बात करें हम, यानी कि जनाधिकार पार्टी, उसकी बात करें, राजद की बात करें, जदयू की बात करें या फिर बीजेपी की बात करें, जो भी राज्य की जो पार्टियां हैं उन सबका अपना युवा है और उन सबके युवा मतलब स्टूडेंट कह सकते हैं कि छात्रों का जो यूनिट है सबके पास अपना है। लेकिन अब पुष्पम प्रिया चौधरी को आखिर ऐसा क्या लगा कि वो एक बार अपनी राजनीति की जो शुरुआत उन्होंने बिहार विधानसभा चुनाव से शुरू की थी, खुद को मुख्यमंत्री साबित किया था और उसके बाद अब वो पहुंच रही हैं छात्रों के बीच में। क्या उनकी रणनीति हमारे साथ है, निभा बताएंगे। क्या लगता है मजबूत करने के लिए अपने पार्टी को उन्होंने ये बड़ा कदम उठाया है? निभा,
देखिए, मैं बता दूं कि पुष्पम प्रिया चौधरी शुरू से ही, जब से वो आई हैं, खुद को मुख्यमंत्री घोषित की थी, तभी से वो स्टूडेंट की आवाज़ बनते आ रही हैं, ये मैं बता दूं। अ, लेकिन वो कहीं ना कहीं चूक गई बिहार विधानसभा चुनाव में, जिसके बाद वो थोड़ी सी निराश हुई, लेकिन अभी वो फुल एनर्जी में हैं। अभी वो कह रही हैं कि अब मैं आगे भी बिहार के जो बच्चे हैं, स्टूडेंट हैं, उनकी आवाज़ बनूंगी और साथ ही साथ मैं फुल एनर्जी के साथ आगे आऊँगी। कोई भी चुनाव होगा तो मैं उसमें पार्टिसिपेट करूँगी और अगर किसी को, बिहार वासियों को मेरी ज़रूरत होगी तो मैं उसी तरह।
अच्छा निभा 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 आपसे जानूंगा, आपने इंटरव्यू किया उनका, आगे चुनाव आ रहा है बिहार में, एक और चुनाव है पंचायत चुनाव। पंचायत चुनाव को लेकर के आपने कुछ उनसे जानकारी ली कि क्या वो पंचायत चुनाव में भी अपनी सहभागिता दर्ज करेंगी?
हाँ, उन्होंने कहा कि मैं पार्टिसिपेट करूंगी पंचायत चुनाव को लेकर। और ये निर्भय, मैं एक बात और बता दूं, उन्होंने शिक्षा व्यवस्था को भी लेकर के कहा है, तीस साल के शिक्षा व्यवस्था पर सवाल खड़े किए हैं।
मतलब तीस साल यानी कि पंद्रह साल लालू और पंद्रह साल नीतीश कुमार।
पंद्रह साल लालू और पंद्रह साल नीतीश कुमार के शिक्षा व्यवस्था को कहा है कि ये तीस साल शिक्षा व्यवस्था उन दोनों ने खराब कर दिया है। लेकिन <clears throat> अब आगे क्या होगा वो भी नहीं जानती, वो सुधारना चाहती हैं, उनका ऐसा कहना है। लेकिन अभी फ़िलहाल जो स्थिति आप देख रहे हैं बिहार का शिक्षा।
चलिए, ये ये उनकी रणनीति है, क्योंकि बिहार विधानसभा का जब चुनाव चल रहा था और सबसे बड़े मतलब एक तरीके से सबसे बड़े पद के लिए, क्योंकि बिहार के मुख्यमंत्री के तौर पर उन्होंने खुद को प्रोजेक्ट किया था, उन्हें बिहार को बदलने का बहुत पावर मिल सकता था, लेकिन जब जनता ने ही नहीं स्वीकार किया तो फिर उनकी जो रणनीति है वो आगे ही तय करेगी कि और जनता ही कर सकती है। लेकिन जनता ने इस बार नकार दिया, अगले पाँच साल उनको और इंतजार करना होगा। लेकिन अभी चुनाव की बात कर रही हूँ, पंचायत चुनाव की बात कर रही है कि पंचायत चुनाव में भी वो अपनी सहभागिता दर्ज करेंगी। इसके अलावा आगे जो भी चुनाव होने वाले हैं तो इसके बाद तो पाँच साल विधायक विधानसभा जो चुनाव होगा उसके बाद ही वो अपनी रणनीति लेकर के आएंगे। शर्मिला से एक छोटा सा सब जानेंगे। शर्मिला, क्या लगता है आपको ये नई चुनौती होगी उनके लिए, क्योंकि वो अब स्टूडेंट को यूनिट स्टूडेंट यूनिट को लेकर के आ रही हैं और उनके लिए कितना और मजबूत होगा?
बिल्कुल, ये उनके लिए नई चुनौती रहेगी। पहले तो वो विधानसभा चुनाव के लिए काफ़ी एक्टिव दिख रही थी निर्भय, और जैसा कि विधानसभा चुनाव में उनकी पार्टी एक भी खाता नहीं खोल पाई और बिहार के लगभग हर जिलों में ज़िले में वो जाके जनसंपर्क अभियान चला के लोगों से काफ़ी कुछ उन्होंने बातचीत की थी, लेकिन उनकी उनका ये जो जितना भी वो एक्टिव रहीं, ये जिना जितना उन्होंने कार्य किया वो कुछ काम नहीं आया, क्योंकि उनकी जो पार्टी है वो एक भी खाता खोलने में विफल हो गई। हालांकि हर जिले की बात करें तो उन्होंने एक एक विधायक करा।
मतलब कह सकते हैं कि या तो या तो उन्होंने बिहार बिहार की जनता को नहीं पहचाना या फिर जनता नहीं समझ पाई कि आखिर पुष्पम करना क्या चाहती।
बिल्कुल जनता नहीं समझ पाई निर्भय। और सबसे बड़ी बात यह भी है कि वो खुद को भावी मुख्यमंत्री होने का दावा भी कर रही थी, इस पे भी जनता को ये बात भी शायद नहीं पसंद आई, तभी उन्होंने पुष्पम प्रिया चौधरी को बिल्कुल भी कह सकते हैं कि अपना मत नहीं दिया, अपने मत का प्रयोग उनकी पार्टी पे नहीं किया।
चलिए अभी आगे देखने वाली बात होगी कि पुष्पम प्रिया को और कितना मौका मिलता है, क्योंकि आगे अभी पाँच साल और इंतजार करना है पुष्पम प्रिया चौधरी को। लेकिन पंचायत चुनाव है और बोलती हैं कि आगे जो भी चुनाव होना है उन सारे चुनाव में वो अपनी उपस्थिति दर्ज करेंगी। हालांकि एक नई तैयारी के साथ वो आगे आ रही हैं, अब छात्रों को इकट्ठा कर रही हैं, छात्रों के साथ वो लोगों के बीच में पहुंचना चाहती हैं। इससे पहले खुद वो एक्टिव रही, कई सारी योजनाओं और रणनीतियों को लेकर के आई और अब छात्रों के बीच आ रही हैं। फिलहाल हम आगे एक बार फिर से चलते हैं पश्चिम बंगाल और बात विक्टोरिया मेमोरियल की करते हैं। सौ साल पूरा हो गया विक्टोरिया मेमोरियल को। इन सौ साल के दरमियान क्या कुछ बदला, इन सारी स्थितियों का, परिस्थितियों का आज खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वहां दौरा किया और जायजा लिया। एक छोटी सी जानकारी बस शिवानी से लेंगे कि शिवानी, आज प्रधानमंत्री मोदी वहां पहुंचते हैं, रणनीति हुई सरकार को लेकर के, वहां पे चुनाव भी होना है, लेकिन इन सब के बीच विक्टोरिया मेमोरियल आज प्रधानमंत्री मोदी का स्वागत किया।
जी बिल्कुल, सौ साल पूरे हो चुके हैं निर्भय। जैसा मैं आपको बताऊंगी, अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो संबोधन संबोधन दिया है उसमें उन्होंने कहा है कि वो वहां पर आकर के खुद को काफ़ी ज़्यादा भावुक महसूस कर रहे हैं। मैं उनका आपको भाषण बताना चाहूँगी। उन्होंने ये कहा कि कोलकाता आकर भावुक महसूस कर रहा हूँ। नेताजी को नमन। बचपन से जब भी नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी का नाम सुना, मैं किसी भी स्थिति परिस्थिति में रहा, इस नाम से एक नई ऊर्जा से भर गया। पीएम ने यह भी कहा है कि आज ही के दिन माँ भारती की गोद में आ, उस वीर सपूत ने जन्म लिया था जिसने आज़ाद भारत के सपने को नई दिशा दी थी। आज ही के दिन गुलामी के अंधेरों में वो चेतना फूटी थी। तो कहीं ना कहीं पीएम जो है वो निर्भय वो काफ़ी ज़्यादा भावुक हो चुके हैं, क्योंकि एक काफ़ी कोलकाता के लोगों में भी आपको बता दूं कि काफ़ी उत्साहित वो लोग दिखे हैं। जैसे ही पीएम वहाँ पर पहुँचते हैं तो लोग जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिंदाबाद के नारे लगाते हैं। कहीं ना कहीं इसी नारे की वजह से बंगाल की जो मुख्यमंत्री ममता बनर्जी वो नाराज़ होकर मंच से चली जाती हैं। लेकिन इन सभी के बीच देखें तो विक्टोरिया में आज लगभग डेढ़ सौ बच्चे जो हैं वो वहाँ पर अपना एक कार्यक्रम प्रस्तुत करने वाले हैं। इसके अलावा सुभाष चंद्र बोस जी की कई जो तस्वीरें हैं जिन लोग जिसको लगभग नौ सात से आठ तस्वीर मैं आपको बता दूं कि इन सभी तस्वीरों को बहुत ही अच्छे तरीके से बनवा कर
मतलब कुल मिलाकर के देखिए कि प्रधानमंत्री मोदी की आज जो यात्रा थी वो काफी सफल मानी जा रही। चलिए आपको चलते चलते विक्टोरिया के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे दूं। दरअसल विक्टोरिया मेमोरियल जो था ये 1901 में रानी विक्टोरिया के निधन के साथ ही वहां के जो लॉर्ड कर्जन थे उन्होंने इसे बनाने की घोषणा की थी और इसे स्मारक के रूप में बनाया गया था। और इसे बनाने में जो समय लगा था 1906 से लेकर के 1921 ईस्वी तक ये बना था। इस दरमियान ये पूरा बन करके तैयार हुआ था। और अगर इसके बारे में बात करें तो इसमें एक संग्रहालय है जहां 3000 से अधिक वस्तुएं प्रस्तुति के लिए हैं, जिसमें रानी विक्टोरिया का पियानो जो है वो भी यहाँ काफ़ी खास है और यहाँ लोगों को वो लुभाता है। तो इस तरीके की ये तैयारी थी और आज वो सजधज के तैयार था। लेकिन इसके साथ साथ प्रधानमंत्री मोदी जब बंगाल पहुंचे तो उन्होंने, उन्होंने नेशनल पार्क का भी वहां पे जो संग्रहालय है वहां पे गए, जहां पर आज 125वीं जयंती के मौके पर सुभाष चंद्र बोस की कई सारी यादें थी, जहां तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा जैसे कई सारी ऐसी तस्वीरें दिखी। काफ़ी मनमोहक वो तस्वीर था। लेकिन जाते जाते आपको एक गर्व की बात बता दूं, बहुत छोटी सी है लेकिन गर्व की बात यह है कि कोरोना का काल अभी भी खत्म नहीं हुआ। तो मैं बार-बार जाते जाते आपको बोल के जाता हूं, इसलिए स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, यह आपकी ज़रूरत है और आपकी जिम्मेदारी भी है। लेकिन बड़ी बात यह है कि देश खुद को गौरवान्वित महसूस कर रहा है। देश इसलिए गौरवान्वित महसूस कर रहा है कि विश्व में सबसे तेजी से कोरोना वैक्सीन पर काम करने वाला भारत अब कई सारे देशों को कोरोना वैक्सीन दे रहा है। ये गर्व की बात है एक-एक बिहारी के लिए, ये गर्व की बात है एक-एक भारतवासी के लिए। इन सारे बारे में बताएंगे और कहां जाएंगे कि कहां कहां वो वैक्सीन पहुंच रहा है। लेकिन शिवानी कुछ बोलना चाहती हैं, जी बोलिए।
जी निर्भय, मैं बिहार की अगर बात करूं तो जाप अध्यक्ष पप्पू यादव के नेतृत्व में आज जाप के लगभग 100 कार्यकर्ता जो है वो राजभवन की तरफ मार्च कर रहे थे, क्योंकि जब वहां पर पुलिस पहुंची तो वाटर कैनन भी वहां पर मौजूद था। पुलिस काफ़ी हद तक पुलिस ने जब उन्हें रोकने की कोशिश की तो पुलिस और कार्यकर्ताओं के बीच झड़प हुआ। ये तमाम जो राजभवन जो ये जो मार्च निकाला गया है, आपको बता दूं कि किसानों के मुद्दों को लेकर के एक बार फिर पप्पू यादव आगे आते हैं और वो किसानों के हित को लेकर के सरकार से अपनी मांग सामने रखते हैं। लेकिन जो वहाँ का नज़ारा था, वाटर कैनन भी रखा वहाँ पर मौजूद दिखाई दिया था। हम आपको बता दें कि जो खबर है, जिस तरीके से पप्पू यादव लगातार अभी भी किसानों के मुद्दे को लेकर के सरकार के विरोध जा रहे हैं, पुलिस और उनके कार्यकर्ताओं के बीच झड़प भी हुई है। कार्यकर्ताओं द्वारा इतना ज़्यादा वहां पर वो उग्र हो चुके थे कि पुलिस को उन्हें रोकने के लिए वाटर कैनन के साथ साथ कई लोगों को उन्होंने पकड़ा भी है, लाठी चार्ज भी की गई है। तो ये जो मुद्दा है निर्भय, ये अभी भी वैसे ही आगे बढ़ रहा है, चाहे वो जाप के कार्यकर्ता हो या फिर विपक्ष हो, वो लगातार सरकार को घेरने के लिए कोई भी हद तक या फिर कोई भी कसर जो है वो नहीं छोड़ना चाह रहे। निर्भय।
चलिए, किसान के मुद्दे को लेकर के जा, जाप जो है प्रदर्शन कर रही है। हालांकि अगर किसान के मुद्दे की बात करें तो 11 बैठकों के बाद भी केंद्र सरकार और किसानों के बीच में अभी सहमति नहीं बन पाई है। अब 26 जनवरी का वो इंतजार है जब किसान जो है वो ट्रैक्टर रैली अब भी करने के लिए उत्साहित हैं। खैर, बात हम कर रहे थे कोरोना वैक्सीन को लेकर के और गर्व की बात है इसलिए तो जाते जाते मैं आपको बता दूं कि देश में यानी कि भारत में बने हुए जो कोरोना वैक्सीन हैं वो कहां कहां पहुंच गए अब तक, तो वो भूटान, मालदीव, नेपाल, बांग्लादेश, म्यांमार, मॉरिशस और सेल्सियस में भी पहुंच गए। आगे और सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, ब्राजील और मोरक्को जाने की तैयारी चल रही है। यहाँ जाएंगे और ये गर्व की बात है पूरे देशवासियों के लिए, ये खुशी की बात है। इसलिए जाते जाते एक खुशी की खबर आपके लिए बहुत ज़रूरी है। एक गर्व की ज़रूरत है, ये गर्व हमको होना चाहिए, गर्व आपको होना चाहिए, क्योंकि हमारा देश विकास कर रहा है। इसके साथ साथ आप अगर अब तक इन सारे खबरों को देखना चाहते हो, आगे भी ऐसी बहुत सारी तस्वीरें हम रोज़ लेकर के आते हैं आपके बीच और हर दिन लेकर के आएंगे। इसलिए खबरों को जानने के लिए आप dtvbharat से जुड़े। अगर अब तक आपने हमारे YouTube को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ हमारे Facebook Page को Like करें, Twitter पे भी आप जरूर फॉलो करें। नमस्कार।